Hello friends, welcome to mechanical tech Hindi. Friends, अक्सर आप में से बहुत से लोगों का कमेंट आता है, बहुत से लोग मुझसे पूछते हैं कि सर ये जो आप गाड़ियों से रिलेटेड अलग-अलग टॉपिक्स के ऊपर वीडियो बनाते हो, इतने सारे अलग-अलग कंटेंट्स को कवर करते हो, तो इतने कंटेंट्स आपको मिलते कहाँ से हैं, गाड़ियों से जुड़ा हुआ इतना डीप नॉलेज आपको मिलता कहाँ से है? तो मैं आपको बताना चाहूँगा कि जो डीप नॉलेज है, सोर्स ऑफ नॉलेज है, एक नहीं कई सारे हैं। देखिए बहुत सारी जानकारी है, तो मैं जो मेरे प्रैक्टिकल नॉलेज है, जो एक्सपीरियंस है, उसके साथ आपके लिए शेयर करता हूँ। इसके अलावा बहुत सारी जानकारी है जो मुझे ऑनलाइन भी मिल जाती है, लेकिन आज के टाइम पे भी जो सबसे सटीक जानकारी मुझे मिलती है वो बुक से, यानी कि किताबों से ही मिलता है। और ऐसे ही कमाल के बुक के बारे में आपको आगे इस वीडियो में बताने वाला हूँ, बहुत ही यूजफुल ये बुक आपके लिए साबित होगा। फ्रेंड देखिए, मैंने तो मैकेनिकल इंजीनियरिंग किया है, बहुत सारे बुक्स को मैंने पढ़ा और शुरू से ही मेरे बुक्स में इंटरेस्ट रहा है। और जब भी मुझे कोई अच्छी जानकारी चाहिए होती है, डीप नॉलेज चाहिए होता है, तो मैं बुक्स ही उठाता हूँ, किताबों को ही पढ़ता हूँ। तो फ्रेंड देखिए, मैं आपको बताना चाहूँगा कि अगर आपका कोई भी वर्कशॉप है, कोई लोकल गैराज है, कोई सर्विस सेंटर है, इसके अलावा या फिर आप टेक्नीशियन हो, मैकेनिक हो, इसके अलावा या फिर आपने कभी automobile, mechanical, electrical, electronics, mechatronics, इनसे जुड़े हुए किसी भी कोर्स पे, चाहे आईटीआई किया हो, डिप्लोमा, पॉलिटेक्निक, बीटेक, एमटेक, कुछ भी किया हो, या फिर आगे चलकर आप गाड़ियों के ऊपर में काम करना चाहते हो या अभी गाड़ियों के ऊपर में काम कर रहे हो, तो मैं आपको बताना चाहूँगा कि इस बुक के हेल्प से आपको जो ECM है, यानी कि जो engine control module है, या बहुत से लोग ECU भी कहते हैं, engine control unit कहते हैं, उसकी जुड़ी हुई ट्रेनिंग से जुड़ी हुई बहुत सारी जानकारियां इस बुक में दी गई है। और आपको ये पता होना चाहिए, आपको पता भी होगा कि आज के टाइम पे क्या है कि जो मैक्सिमम गाड़ियां वगैरह है वहां पे engine control unit को दिया जाता है। इसके अलावा बहुत सारे sensors भी आ गए हैं, बहुत सारे actuatots भी आ गए हैं। इन शॉर्ट कहना हो तो अभी के टाइम पे जो गाड़ियां आ रही है वो मैकेनिकली कम और इलेक्ट्रॉनिकली ज़्यादा कंट्रोल होती है। तो इसलिए एक बेहतर मैकेनिक बनने के लिए, बेहतर टेक्नीशियन बनने के लिए या बेहतर गाड़ी का नॉलेज होने के लिए आपको ECM के ऊपर में बहुत ही अच्छी जानकारी होनी चाहिए और ये सब आपको मिलने वाला है इस बुक से। अब इतनी तारीफ मैं इस बुक की कर रहा हूँ तो आप सोचोगे कि इस बुक में ऐसा क्या खास बात है। चलिए मैं आपको बताता हूँ कि इस बुक में क्या खास है। फ्रेंड्स आप देख सकते हो ये है बुक Besics Of Mechatronics, ये पार्ट वन है और आप देख सकते हो कि ये हिंदी एडिशन लिखा हुआ है क्योंकि ये बुक तीन अलग-अलग लैंग्वेज में अवेलेबल है। आप देख सकते हो ये है इसका इंग्लिश एडिशन, मैं यहाँ पर रख देता हूँ इसे, और आप देखो ये है पंजाबी एडिशन। तो बेसिकली मैं हिंदी जो एडिशन है हमारे, ये आप यहाँ पे देख रहे हो, इसकी बात करने वाला हूँ। तो मैं आप देख सकते हो यहाँ पे कि ये जो बुक है वो hitech automotive skills development academy की तरफ से आया है और बेसिकली इस बुक में Cars एंड ट्रक को लेकर जो ECM रिपेयरिंग ट्रेनिंग है उसके बारे में डिटेल में बहुत ही अच्छी जानकारी के साथ यहाँ पे बताया गया है। बुक के अंदर जाने से पहले मैं आपको पीछे बैक साइड में दिखाना चाहूंगा कि यहाँ पे आप देखो, गौर करके मैं आपको दिखाना चाहूंगा, यहाँ पे ये जो आपको नंबर्स दिखाई दे रहे हैं, बेसिकली इन नंबर्स के हेल्प से अगर आपको ये बुक चाहिए, किसी भी लैंग्वेज में चाहिए, तो व्हाट्सअप करके आप यहाँ पे ऑर्डर कर सकते हो। और इस जो नंबर इनके जरिए आप इनका जो ट्रेनिंग है हाईटेक ECM Repair and training centre, इसके बारे में बहुत डिटेल में जान सकते हो। वैसे ट्रेनिंग के बारे में आपको दिखाना चाहूँगा कि बुक के पीछे में अच्छी तरह से दिया गया है कि किस किस चीज़ का ट्रेनिंग यहाँ पे दिया जाता है। इसके अलावा ट्रेनिंग में किन चीज़ों को कवर किया जाता है वो आपको इस बुक से भी मालूम चल जाएगा। खैर इसके बारे में आपको वीडियो के एंड में बता दूंगा। फटाफट से हम क्या करते हैं, अभी यहाँ पे इसे ओपन कर लेते हैं, ठीक है, बुक को। तो फ्रेंड्स आप देख रहे हो उनके राइटर जगजीत सिंह जी हैं जिन्होंने इस बुक को लिखा है और इन्होंने अपना जो भी प्रैक्टिकल नॉलेज और जो ओवर द टाइम एक्सपीरियंस है उसे इस बुक के जरिए शेयर किया है। अब फ्रेंड्स इस बुक को मैं बहुत ज़्यादा रिकमेंड इसलिए कर रहा हूं आपको क्योंकि इस बुक का जो कंटेंट है बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त है। चैप्टर वाइज अगर आप यहाँ पे देख लो तो सेंसर्स आप यहाँ पे देख लो, इसके अलावा जो स्विचेस है, valves, multimeter, sensor checking, wiring, OBD connector, CAN, relay, scanner, diagnose, philosophy, तो आप देख सकते हो कि वेराइटी ऑफ कंटेंट ECM से रिलेटेड आपको इस बुक में जानने को मिलेगा। लेकिन जो कंटेंट है वहीं पे खत्म नहीं होते। आप देखो यहाँ पे आपको दिखाना चाहूंगा कि कंटेंट और भी और भी चैप्टर वाइज सब कुछ यहाँ डिटेल में दिया गया है। फ्रेंड्स देखिए बेसिकली हालांकि सारी चीज़ों को कवर करना मुश्किल है, वीडियो बहुत ही लंबा हो जाएगा, लेकिन फिर भी मैं कुछ चीज़ों को, कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को आपको बताना चाहूंगा ताकि आपको ये मालूम चल सके कि बुक में क्या क्या जानकारियां दी गई। जैसे सेंसर से हम शुरुआत कर लेते हैं यहाँ पे, ठीक है। आप सेंसर यहाँ पे देख रहे हो तो आप देखो कितनी आसान लफ्जों में यहाँ पे लिखा हुआ है, हिंदी में दिया गया कि सेंसर होता क्या बेसिकली, कितने टाइप का होता है। इसके अलावा जो सेंसर होते हैं, दो तारों वाला सेंसर, तीन तारों वाला सेंसर, इसके बारे में जानकारी दी गई है। यहाँ पे ये भी दिया गया है कि दो तारों वाला सेंसर में आपको वोल्टेज कितना हो सकता है, तीन तारों वालों में कितना हो सकता है। और जस्ट मैं आपको चैप्टर वन में जो सेंसर है, यहाँ पे जो क्रैंक सेंसर है इसके बारे में बता दूं तो आप देख सकते हो डायग्राम के साथ ये भी दिया गया है कि बेसिकली क्रैंक सेंसर का लोकेशन कहाँ पे होता है, क्रैंक सेंसर काम क्या करता है, जो टू वायर है, थ्री वायर, इसका आप डायग्राम यहाँ पे देख लो वोल्टेज के साथ। इसके अलावा देख लो कि जो क्रैंक सेंसर है अगर वो खराब होता है तो क्या क्या प्रॉब्लम आ सकता है, ये सब दिया गया है। और इसके अलावा अगर आप क्रैंक सेंसर के ऊपर में काम करो, उसे खोल या फिट कर रहे हो तो आपको किन किन बातों का ख्याल रखना है। इसके अलावा अगर आप क्रैंक सेंसर को मैं आप दिखाना चाहूँगा यहाँ पे कि अगर आप उसके ऊपर चेक कर रहे हो तो कोड्स, ये कोड्स जाते हैं, इन कोड्स का क्या मतलब है। आप सिंपली देखो कितनी अच्छी तरीके से एक सेंसर के बारे में यहाँ पे दिया गया है। इसी तरह से बाकी सारे सेंसर के बारे में आपको जानकारी मिलेगी। और सेंसर्स के अलावा स्विचेस की बात कर ले तो यहाँ पे जो ब्रेक पैडल स्विच हो गया, क्लच पैडल स्विच हो गया, इसके बारे में सेम इसी तरह से कंप्लीट जानकारी आपको मिलेगा। और अगर हम लोग वाल्व्स की बात कर ले जो कि गाड़ियों में बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं, ई जी आर वाल्व हो गया, सोलेनॉइड वाल्व हो गया, फ्यूल मीटरिंग यूनिट वाल्व हो गया, तो इन सब के बारे में आपको इसी तरह से पूरा कंप्लीट जानकारी इस बुक में मिल जाएगा। फ्रेंड्स चैप्टर फोर जो कि मल्टीमीटर के ऊपर में है, मेरे अकॉर्डिंग तो ये जो चैप्टर जो मल्टीमीटर से जुड़ी जानकारी इस बुक में दी गई है, ये इस बुक की यूएसपी। और एक बंदा एक अच्छा टेक्नीशियन या मैकेनिक बन ही नहीं सकता अगर उसे गाड़ियों में मल्टीमीटर को अलग अलग कामों में किस तरह से यूज़ करना ये नहीं पता हो। और इस बुक से आप मल्टीमीटर को डिफरेंट काम के लिए अच्छी तरह से सीख सकते हो कि किस तरह से आपको वो काम करना है। कोई भी काम हो, सेंसर का चेकिंग करना आपको मल्टीमीटर की हेल्प से, तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि अलग अलग सेंसर्स के बारे में दिया गया है, उसका डायग्राम दिया गया है, अलग अलग वायरिंग, इसके अलावा जो रेजिस्टेंस होना चाहिए, जो टॉलरेंस लिमिट आप देख सकते हो यहाँ पे देख लो, यहाँ पे देख लो, ये सब अच्छी तरह से अलग अलग सेंसर्स के बारे में यहाँ पे दिया गया है कि मल्टीमीटर से किस तरह से आपको उसे चेक करना है। इसके अलावा अगर वायरिंग का ही चेकिंग करना, आपको वोल्टेज चेक करना हो या ग्राउंड चेक करना हो, इस तरह से कोई भी काम वो करना हो तो आप देख सकते हो कि कंप्लीट डायग्राम के साथ इस बुक के हेल्प से वो आप सीख सकते हो और आगे चलकर वो आप उसे अपने जो, जो भी प्रैक्टिकल नॉलेज है वहाँ पर लिख सकते हो और उसे आप वहाँ पे यूज़ भी कर सकते हो। ये बहुत अच्छी तरह से इस बुक में काफ़ी डिटेल में बहुत ही आसान लफ्ज़ों में दिया गया है। ये जो चैप्टर है, जो कि मैं लास्ट चैप्टर इस बुक का आपको बताने वाला हूँ, वो है ओबीडी कनेक्टर। मैं आपको दिखाना चाहूँगा, आप देख भी सकते हो यहाँ पे, ठीक है। आप देखो ये है मेरे पास ओबीडी कनेक्टर, आप देख सकते हो। अब देखो इस ओबीडी कनेक्टर में यहाँ पे आप देखोगे तो टोटल 16 पिन यहाँ पे दिए गए हैं, आप देख सकते हो। इसी तरह से हर एक पिन की यहाँ पे जानकारी दी गई है, 1 से लेकर 16 तक आप देख लो। डिस्क्रिप्शन के पिन नंबर 1 है, वेंडर ऑप्शन जो पिन नंबर 2 है वो क्या है। इस तरह से आप देखो कि सारी जानकारी यहाँ पे दी गई है इस ओबीडी कनेक्टर को लेकर। और अभी के टाइम पर तो आपको गाड़ियों में से यूज़ करना ही पड़ता है, काफ़ी जानकारी इससे हमें मिल जाती है। तो आप देखो इस तरह से बहुत सारी जानकारियाँ आप मैं आपको दिखाना चाहूँगा इस बुक में आगे भी दिया गया है। हालांकि सारी जानकारियों को मैं बताने लगूंगा तो वीडियो बहुत ही लंबा हो जाएगा, लेकिन यहाँ पे जो कंटेंट है इससे आप समझ सकते हो कि कितनी सारी इंपॉर्टेंट जानकारियाँ इस बुक में दी गई है, आप समझ लो। फ्रेंड्स, खास करके मैं जो ट्रेनिंग यहाँ पे प्रोवाइड की जाती है उसके बारे में आपको थोड़ा सा बताना चाहूँगा कि आप देख सकते हो कि जो hitech automotive skill development academy है, यहाँ पे ECM repair training, scanning training, meter repair training, immobiliser repair training, ECU programming, centre lock module repair, air bags repair and reset, EPS and BCM repair training. और ये जो जितने भी ट्रेनिंग है इनमें किन किन चीज़ों को कवर किया जाता है ये भी यहाँ पे बहुत अच्छी तरह से डिटेल में दिया गया है। ड्यूरेशन भी आप देख सकते हो, 1 महीना, 2 महीना, 6 महीना, 1 साल, तो अपने अकॉर्डिंग वो आप चुन सकते हो। साथ ही जो गवर्नमेंट अप्रूव्ड सर्टिफिकेट आपको वो भी यहाँ पे मिलने वाला है। इसके अलावा तो कुछ फुटेज आपको कुछ इमेजेस वगैरह यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं। तो फ्रेंड्स मेरे अकॉर्डिंग तो ये जो आप बुक है ये काफ़ी काम का है और आप मैं आपको इसे रिकमेंड करूँगा कि अगर आपको कुछ सीखना है, टेक्नीशियन बनना है अच्छा या फिर अच्छा मैकेनिक बनना है तो आपको ये बुक ज़रूर से पढ़ना चाहिए। इस बुक से आपको काफ़ी सारी जानकारियाँ मिल जाएगी। फ्रेंड्स, अब हम लोग अगर इस बुक की प्राइस की बात करें तो मैं आपको बताना चाहूँगा कि इसका प्राइस है सोलह सौ पचास रुपये। इसके अलावा सौ रुपये एडिशनल डिलीवरी चार्जेस लगेगा, जो कि ऑल ओवर इंडिया सौ रुपये ही लगने वाला है। यानी कि कंप्लीट ये जो बुक है वो आपको सत्रह सौ पचास रुपये में मिल जाएंगे। ऑर्डर करना बहुत ही आसान है। बुक के पीछे में ये जो आपको नंबर दिखाई दे रहा है, दोनों में से किसी भी एक नंबर पर आप व्हाट्सअप कर सकते हो, कॉन्टैक्ट कर सकते हो और अपने बुक को ऑर्डर कर सकते हो। मेरे हिसाब से तो इसी जो ECM repair training के लिए ये बुक काफ़ी बेहतर है, आपको जरूर ये फ़ायदेमंद साबित होगा, आपको ये पसंद भी आएगा और बहुत सारे नॉलेज, बहुत सारी जानकारी आपको इस बुक से मिल जाएगी। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद है कि आज का ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दे। वीडियो के बारे और चैनल के बारे में अपनी राय आप मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। इसके अलावा अगर आप चैनल पर नए हो या अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को भी दबा ले, ताकि आने वाले इंपॉर्टेंट वीडियोस के अपडेट आपको नोटिफिकेशन के थ्रू मिलते रहे। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching this video. Good bye.